सो फाइनली दसवीं, बारहवीं और iti छात्रों के लिए जेबीएम ग्रुप कंपनी के द्वारा जो है कैंपस प्लेसमेंट भर्ती निकाली गई है। इसमें कौन सा स्टेट कैंपस प्लेसमेंट के लिए जा सकते हैं और जो है कितनी आपको सैलरी बनेगी और क्या क्या फैसिलिटीज़ आपको कंपनी प्रोवाइड करेगी, इस वीडियो में हम लोग कवर करेंगे। और अगर आपने iti कंप्लीट करा है और नोटिफिकेशन आपको नहीं मिलती है तो इस चैनल को subscribe करें। आपको जो है डेली टू डेली आपको जो है आपको कैंपस प्लेसमेंट रिक्रूटमेंट की जो है जानकारी मिलेगी इस चैनल के माध्यम से। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe करेंगे। इस पर जो है बहुत सारी कंपनी का जो है कैंपस प्लेसमेंट वीडियो जो है आपको प्रोवाइड इंस्टेंट आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करेंगे और इस कंपनी के बारे में पूरी प्रोसेस को समझेंगे और कैसे इसमें ज्वाइनिंग ले पाएंगे और क्या-क्या आपको डॉक्यूमेंट वगैरह लेके जाने होते हैं। ओपन कैंपस प्लेसमेंट भर्ती है, आपको बिल्कुल फ्री ज्वाइनिंग है भाई, एक रुपये भी खर्च करने की आपको ज़रूरत नहीं है। आपका बिल्कुल कोई भी डिमांड वगैरह फॉर्म वगैरह नहीं भरवाया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चलिए यहाँ पर सैलरी बहुत अच्छी मिलेगी आपको। बाकी जो है कंपनी की जो फैसिलिटीज़ होती है वो आपको प्रोवाइड की जाएगी। सो यहाँ पर हम चलते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं कि जो है जेबीएम लिमिटेड कैंपस प्लेसमेंट 2024 बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। ट्रेनिंग की पोस्ट होगी। दसवीं, बारहवीं और iti वाले छात्र जो है सभी इस कंपनी के लिए कैंपस प्लेसमेंट के लिए एलिजिबल हैं। अब चलते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं कि जो है लेटेस्ट कैंपस प्लेसमेंट जॉब की ये नोटिफिकेशन थी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो है आगे हम चलते हैं। देखिए ये बेसिकली क्या करती है, इलेक्ट्रिक बस वगैरह, बहुत सारी कार वगैरह, बहुत अच्छी अच्छी फोर व्हीलर कार और इलेक्ट्रिक बस और कई सारे फील्ड में जो है ये बहुत एक्सपर्ट कंपनी है। आप इसके बारे में सर्च कर सकते हैं, बहुत अच्छी कंपनी है। और, और इसका जो ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक बेस्ड कंपनी है काम करती है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो जॉब लोकेशन आपकी जो है आफ्टर ज्वाइनिंग के बाद जो है गुजरात आपकी होगी। अब चलते हैं फाइनल जो है दसवीं और बारहवीं पास आउट छात्रों के लिए जो है आपकी सैलरी बनेगी उन्नीस हज़ार पर मंथ आपको सैलरी दी जाएगी। तो बहुत अच्छी सैलरी है अदर कंपैरिजन करें तो हम किसी और कंपनी के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि दसवीं और बारहवीं पास आउट छात्रों के लिए जो उन्नीस हज़ार सैलरी आपको रखी गई है। बाकी जो है iti पास आउट छात्रों के लिए जो है बीस हज़ार पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। देन अगर मिग वेल्डिंग अगर आप एक्सपर्ट हैं तो भाई इनके लिए जो सैलरी रखी गई है वो twenty five thousand C T C आपको बन के मिलेगी। क्योंकि मिग वेल्डिंग जो होती है थोड़ी सी आपका जो है डेंजरस वगैरह माना जाता है, क्योंकि अगर उनमें प्रोटेक्शन वगैरह आई प्रोटेक्शन को बहुत ज़्यादा ख्याल में रखा जाता है। तो मिग वेल्डिंग वाले जो भी कैंडिडेट जो है जाएंगे, जो मिग वेल्डिंग से प्रोफेशनल है, iti किए हैं वगैरह उनसे, तो वहाँ पे जो है आपको सैलरी पच्चीस हज़ार पर मंथ आपको देखने के लिए मिलेगी। बाकी बात जो है आपको ट्रेनिंग के बाद जो है कंपनी परमानेंट के लिए रखती है तो आपको अच्छी खासी सैलरी आपको बन के निकल के आएगी। अब हम बात करते हैं कि जो दसवीं बारहवीं और iti वाले छात्र जो है इनके लिए एज लिमिट क्या होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एज लिमिट आप सभी के लिए जो है अट्ठारह से पच्चीस साल के कैंडिडेट जो है इस फॉर्म को इसके लिए कैंपस के लिए जा सकते हैं।
उसके बाद जो कहाँ जाना है आपको कैंपस के लिए और कैसे सिलेक्शन होगा, देखिए डॉक्यूमेंट के लिए जो भी आप जिस स्टेट में आपका कैंपस है उस कैंपस में आप जाने से पहले आप अपना डॉक्यूमेंट के लिए बनवा लें। डॉक्यूमेंट के सारी प्रोसेस आप समझ लें। आपको आधार कार्ड, पैन कार्ड और दसवीं के मार्कशीट, iti के मार्कशीट और जो है और जिनके जो इंटरमीडिएट या ट्वेल्थ पे जाएंगे तो ट्वेल्थ का प्रोविजनल सर्टिफिकेट, बाकी बात मार्कशीट और सर्टिफिकेट वगैरह सारे का दो दो फोटो कॉपीज और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ वहाँ जाएंगे। कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट भी लेके जाएंगे आप लोग, यहाँ पे मेंशन कर रखा है। iti सर्टिफिकेट जिनके पास होगा वो लेके जाएंगे। Selection process written test and interview basis पे आपका करवाया जाएगा। रिटन टेस्ट होने के बाद ही आपका इंटरव्यू कंडक्ट होगा। जिन कैंडिडेट का रिटन टेस्ट क्वालिफाई होता है, बहुत बेसिक क्वेश्चन होंगे आपको, बिल्कुल आसान से आप क्वालिफाई कर जाएंगे। बाकी बात जो है कैंपस इंटरव्यू डिटेल्स, तो 25 जनवरी को आपका कैंपस होने वाला है। टाइम आपका 10 बजे से है। जेपी प्राइवेट iti ये आपका लोकेशन है। सो फाइनली आपने देख लिया होगा एड्रेस, आपको स्क्रीनशॉट ले लें अपना पूरा एड्रेस जो है अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लें और हम आपका डिस्क्रिप्शन में भी ये एड्रेस डाल देंगे, तो वहाँ से जाके आप जो है चेकआउट कर लेंगे। और बाकी जो है इसी एड्रेस पे आपको जाने हैं और डॉक्यूमेंट लेके, सारे डॉक्यूमेंट आपको ओरिजिनल लेके जाने हैं और सभी डॉक्यूमेंट की दो दो फोटो कॉपीज़ और निश्चित तौर पे आप अपना अपना कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट लेके जाएंगे। अन्यथा एक डॉक्यूमेंट के कारण जो है आप दूर से अगर जाते हैं तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, वो नहीं लेंगे। अब जिन डॉक्यूमेंट, जिन कैंडिडेट का जो है डॉक्यूमेंट पूरी फिल फुलफिल होंगे उन्हीं कैंडिडेट को वहाँ पे लिया जाएगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सबसे पहले होगी, देन आफ्टर आपकी एग्ज़ाम में बैठने का मौका मिलेगा और उसके बाद आपकी इंटरव्यू होगी। जैसे जितना फास्ट में आपकी जो है प्रोसेस वगैरह 10 बजे से सारी प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगी, मे बी आप 8 बजे 9 बजे तक आप पहुंच जाएंगे वहाँ और उसके बाद जो है प्रोसेस वगैरह स्टार्ट हो जाएगी। और अगर एक दो घंटे लेट हो जाती है इनकेस तो कोई भी दिक्कत नहीं होती है इसमें। और बाकी बात जो है जिन कैंडिडेट के पास इन्फॉर्मेशन गई है, और अगर आप चाहते हैं कि iti का हर जो है नोटिफिकेशन जो है, हर वैकेंसीज़ की नोटिफिकेशन चाहे वो गवर्नमेंट की हो या फिर प्राइवेट की हो, अगर आप सबसे पहले पाना चाहते हैं तो इस चैनल को ज़रूर subscribe करें, और तो कि आपको जो है नोटिफिकेशन इंस्टेंट मिल पाएगी, जो चाहे जो भी कंपनी की भर्ती आती है। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे हम किसी नए कैंपस प्लेसमेंट वीडियो के साथ। और अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें, क्योंकि आपको iti से रिलेटेड भर्ती इस पर पल पल देखने के लिए मिलेगी।